मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे, लेकिन प्रदेश में भाजपा नेताओं के चेहरे पर सरकार बनाने का कॉन्फिडेंस साफ तौर पर नजर आ रहा है। MP News इस खास रिपोर्ट में आपको बताने जा रहा है कि सीएम शिवराज से लेकर भाजपा के तमाम बड़े नेता अपनी सरकार बनने को लेकर कितने आश्वस्त हैं। देखिए खास रिपोर्ट। एमपी में सरकार बनाने को लेकर कॉन्फिडेंस से लबरेज है BJP नेता। चुनाव नतीजों से पहले नए मुख्य सचिव की नियुक्ति दे रही बड़े संकेत। दिल्ली में अमित शाह के साथ कैलाश विजयवर्गीय की मुलाकात के हैं कई मायने। कैबिनेट बैठक लेकर सीएम शिवराज ने दिया सरकार बनने का संकेत। एग्जिट पोल के नतीजों में भी प्रचंड बहुमत से बन रही भाजपा सरकार। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनावों के नतीजे आने में भले ही अभी दो दिन का वक्त हो, लेकिन सीएम शिवराज से लेकर BJP के तमाम नेताओं के चेहरे की रंगत बता रही है कि Kamalnath चाहे कितने भी दावे कर लें, लेकिन सरकार भाजपा की ही बन रही है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि चुनाव नतीजों से तीन दिन पहले इकबाल सिंह बैंस की विदाई और नए मुख्य सचिव के रूप में वीरा राणा की नियुक्ति बहुत कुछ कहती है। वीरा राणा सीएम शिवराज की पसंद मानी जा रही हैं। प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लागू है और सरकार कोई भी लोक लुभावन ऐलान फिलहाल नहीं कर सकती। लेकिन इससे इतर सीएम शिवराज ने मंत्रालय में कैबिनेट बैठक लेकर ये भी संकेत दे दिए कि विधानसभा के गठन के बाद मंत्रालय वही संभालेंगे, जबकि कैबिनेट में कोई एजेंडा नहीं था। दूसरी तरफ BJP महासचिव कैलाश विजयवर्गीय और गृह मंत्री अमित शाह की दिल्ली में हुई मुलाकात से सूत्रों की माने तो विजयवर्गीय और अमित शाह के बीच बंद कमरे में सरकार बनाने के बहुमत पर लंबा मंथन हुआ, जो इस बात की ओर इशारा कर रहा है कि अगर बहुमत के आंकड़े से थोड़े भी चूके तो प्लान बी के तहत क्या करना है। चौथा संकेत एग्जिट पोल ने खुद दे दिया। एग्जिट पोल के नतीजों में प्रचंड बहुमत के साथ भाजपा की सरकार बनने का अनुमान है। कुल मिलाकर मध्य प्रदेश की तकदीर का फैसला तीन दिसंबर को ही सामने आएगा, लेकिन BJP सरकार बनाने की पूरी प्लानिंग में जुटी हुई है। Bureau report, MP news, Bhopal.